हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी को? फिर से हमारा एक नई वीडियो पर स्वागत है। तो फ्रेंड्स देखिए, आज हमारा हाथ में है Vivo Y20i। तो देखिए पासवर्ड पैटर्न लग, लॉक लगा हुआ है। तो फ्रेंड्स Vivo Y20 का एक वीडियो बना के अपलोड किया था मैंने यूट्यूब पर। तो फ्रेंड्स मोबाइल जो है पहला नया फ़ोन था वो hard reset हो रहा था, तो मैंने एक वीडियो बना के रखा था, वीडियो बना के अपलोड किया था। तो भाई उस वीडियो के नीचे हमारा कॉन्टैक्ट नंबर भी दे दिया था। तो फ्रेंड्स बहुत लोगों ने मुझे बहुत परेशान कर रहा है, भाई मोबाइल जो है hard reset नहीं हो रहा है, आप hard reset कैसे किया है, आप कुछ सोल्यूशन बता दो, तो hard reset नहीं हो रहा है। तो फ्रेंड्स मोबाइल जो है अभी सिक्योरिटी, मोबाइल का जो सिक्योरिटी है अपडेट हो चुका है, मोबाइल hard reset नहीं हो पा रहा है अभी। तो पहले हो रहा था, जैसे कि Realme C2 पहले hard reset हो रहा था, बाद में अभी जो है hard reset नहीं हो रहा है। तो पहले जो जिन लोगों ने वीडियो बनाया था उन लोगों पर बहुत गाली दे रहा है लोग, hard reset नहीं हो रहा है, तो hard reset अभी नहीं हो रहा है, तो पहले हो रहा था। ऐसे मैंने भी hard reset किया है भाई, आप लोग मुझे गाली गालियाँ दे रहे हैं भाई hard reset नहीं होता तो वीडियो क्यों बना के अपलोड कर दिया। तो फ्रेंड्स बता दूं कि ये जो वीडियो बनाया था मैंने, hard reset जब हो रहा था तो भी मैंने ये वीडियो बनाया था। अभी सिक्योरिटी चेंज होने की वजह से ये hard reset नहीं हो रहा है। तो देखिए आज मेरे हाथ में है Vivo Y20i। Vivo Y20i को मैंने कोशिश किया है, hard reset नहीं हो रहा है। तो फ्रेंड्स hard reset नहीं हो रहा है तो फ्रेंड्स और भी एक तरीका है, इस वीडियो में बताऊंगा कैसे hard reset नहीं हो रहा है तो कैसे आपको इस pattern pin lock को तोड़ना है बिना कंप्यूटर के, बिना किसी बॉक्स के। तो कैसे उसको रीसेट करना है, पैटर्न लॉक हो या पासवर्ड हो कैसे रीसेट करना है, इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए और चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्या है कि इस तरह मोबाइल से रिलेटेड वीडियो मैं आप लोगों के लिए, आप लोगों के लिए हमेशा ही अपना चैनल पर अपलोड करते ही रहूँगा। तो फ्रेंड्स चलिए आज का वीडियो। तो फ्रेंड्स मैं एक बार hard reset करने का कोशिश करता हूँ, करके दिखा देता हूँ आप लोगों को कि ये मोबाइल जो है hard reset नहीं हो रहा है। तो hard reset नहीं हो रहा है तो आपको कैसे इस लॉक को तोड़ना है तो वीडियो में पूरा बताऊंगा, तो लास्ट तक देखिए, नहीं तो आप लोग नहीं कर पाओगे। वीडियोस के बीच में स्किप कर दिया तो आप लोगों को प्रॉब्लम आ जाएगा। आप लोग पूरा वीडियो ही देखिए, वीडियो ज़्यादा थोड़ा लंबा होने वाला है मगर आपका काम ज़रूर आ जाएगा। तो फ्रेंड्स वीडियो को लास्ट तक देखिए। तो देखिए मैं hard reset करने का कोशिश कर रहा हूँ। तो इस तरह तो hard reset नहीं होगा, फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ हार्ड रीसेट करने का। सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए मैं हार्ड रीसेट करने का कोशिश कर रहा हूँ। तो देखिए क्लियर ऑल डाटा पे मैं जाता हूँ, तो देखिए वही लॉक मांग रहा है। तो ये लॉक बाईपास भी नहीं होगा, पहले बाईपास हो रहा था, अभी बाईपास नहीं हो, होगा ये लॉक। तो आपको कैसे करना है, वीडियो को लास्ट तक देखिए, जैसे मैं बता रहा हूँ ऐसे ही कीजिए। आपका लॉक जो है मैं गारंटी देता हूँ हंड्रेड परसेंट आपका लॉक जो है अनलॉक हो जाएगा। तो वीडियो लास्ट तक देखिए। तो क्या करना है, अभी फ़ोन को रीस्टार्ट कर देना है, कुछ नहीं करना है, बस अभी रीस्टार्ट कर देना है। तो देखिए ये फिर से ऑन हो जाएगा हमारा मोबाइल। वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा क्योंकि मैंने वीडियो को पॉज नहीं किया है, पूरा वीडियो मैंने शूट किया है। जैसे ही मैं वीडियो पूरा वीडियो शूट किया है ऐसे ही डाल दिया, कोई एडिटिंग वगैरह नहीं है। आपको थोड़ा दिक्कत भी आ सकता है वीडियो पूरा देखने देखने में। तो देखिए अभी हमारा फ़ोन जो है पूरा ऑन हो चुका है। तो देखिए अभी हमारा फ़ोन में जो लॉक है, लॉक लगा हुआ है। तो अभी क्या करना है हमें, तो फ्रेंड्स अभी आपको एक सिम कार्ड डालना होगा। तो सिम ट्रे को निकाल लेते और फ्रेंड्स सिम डालना होगा, जियो का सिम डालना होगा, नहीं तो ये डाटा ऑन नहीं होगा। तो मैं बता दे रहा हूँ आपका पास जियो सिम होना होगा, अगर दूसरा किसी कंपनी का सिम डालोगे तो ये डाटा चालू नहीं होगा। देखिए हमारा हाथ में जियो का सिम है, तो मैं जियो का सिम ही डाल रहा हूँ। और आपका फ़ोन में डाटा चालू होना ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स देखिए सिम हमने सिम को लगा दिया है और देखिए हमारा डाटा जो है चालू हो चुका है हमारा मोबाइल में। तो अभी क्या करते हैं, अभी कुछ नहीं करना है, बस मोबाइल को ऐसे ही रख देना है, आपको कुछ नहीं करना है मोबाइल को।
तो फ्रेंड्स आपको और एक दूसरा फ़ोन का ज़रूरत होगा, तो दूसरा फ़ोन से ही हम, हमें अनलॉक करना पड़ेगा इस मोबाइल को। उसको कुछ नहीं करना है, बस एक सिम डाल देना है। और, और एक बात है फ्रेंड्स, आपको ईमेल आईडी आपको पता होना होगा। इस जिस मोबाइल में लॉक लगा हुआ है उस मोबाइल में जो ईमेल और आईडी है, ईमेल और पासवर्ड है, उसको आपको पता होना होगा। आपका ख़ुद का फ़ोन है तो आपको पता होना होगा, पता ही होगा। और आप किसी रिटेलर हो या शॉप दुकानदार हो तो आपको तो कस्टमर से पहले पूछ लेना है कि भाई आपका ईमेल और पासवर्ड मालूम है, तो उसको मालूम है तो वो दे देगा। खुद का फ़ोन है तो उसको मालूम ही होगा ईमेल और पासवर्ड। तो आपको प्ले स्टोर में जाके सर्च करना है फाइंड माय डिवाइस ऐप। तो फ्रेंड्स देखिए, जैसे ही मैंने फाइंड माई लिखा तो नीचे आ गया फाइंड माय डिवाइस ऐप। तो आपको इंस्टॉल करना है, हमारा फ़ोन में ऑलरेडी इंस्टॉलेड है, इंस्टॉल है। तो अभी साइन इन में जाना है। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर मांग रहा है ईमेल। तो इस फ़ोन में जो ईमेल है उस फ़ोन का ईमेल, वो ईमेल डालना पड़ेगा आपको। इस फ़ोन का ईमेल डालना पड़ेगा। देखिए इस फ़ोन का ईमेल तो कस्टमर को पता था, हम, हमको दे दिया है ईमेल और पासवर्ड। तो देखिए अभी मैं ईमेल और पासवर्ड इस मोबाइल में डाल देता हूँ, ईमेल और पासवर्ड।
तो फ्रेंड्स, कस्टमर ने मुझे दिया है उसका ईमेल और पासवर्ड, मैं तो आप लोगों को दिखा नहीं सकता, तो मैं ईमेल और पासवर्ड डाल देता हूँ उस फ़ोन में। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने जैसे ही ईमेल आईडी और पासवर्ड डाला है तो हमारा जो वीवो का वीवो का Y20 का जो मॉडल नंबर है B B B twenty two zero two seven है, तो उसका मॉडल नंबर है Y20 का, Y20i का। तो देखिए दूसरा एक फ़ोन है, कनेक्ट है जियो पैनासोनिक पी नाइन्टी फाइव का। तो देखिए हमें तो वीवो का ही रीसेट करना है, Vivo Y20 को रीसेट करना है। तो देखिए मॉडल नंबर है वीवो, देखिए पैनासोनिक भी कनेक्ट है, वीवो और पैनासोनिक दो फ़ोन कनेक्ट है। तो हमारा तो वीवो ही रीसेट करना है। तो हमें थोड़ा टाइम वेट करना है, हमारा यह नेट काफ़ी स्लो है, तो नेट फास्ट है तो जल्दी कनेक्ट हो जाएगा। तो देखिए अभी हमारा फ़ोन जो है कनेक्ट हो चुका है, वीवो का आ चुका है। देखिए जैसे ही कनेक्ट हुआ है तो हमारा मोबाइल में इंटरनेट चालू है, फोर जी जियो फोर जी लिखा आ रहा है और हमारा बैटरी परसेंटेज भी आ रहा है। तो हमें प्ले साउंड के ऊपर टैप करना है, हमारा फ़ोन कनेक्ट हुआ कि नहीं हुआ है तो चेक करना है हमें। तो जैसे ही प्ले साउंड के ऊपर क्लिक करोगे तो फ़ोन रिंग होने लग जाएगा, आपको पता लग जाएगा कि फ़ोन कनेक्टेड है। तो देखिए प्ले साउंड के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो देखिए अभी हमारा फ़ोन जो है रिंग हो रहा है। तो रिंग यहाँ पर सुनाई नहीं देगा आपको, क्योंकि मैंने वीडियो का जो वीडियो वीडियो शूट किया था तो वीडियो के वीडियो का जो वॉइस है, वॉइस को मैंने म्यूट कर दिया है, क्योंकि बहुत बैकग्राउंड नॉइज़ आ रहा था और साउंड का क्वालिटी अच्छा नहीं था, तो इसलिए आपको साउंड नहीं सुनाई देगा। तो देखिए हमारा फ़ोन में 47% चार्ज है और यहाँ पर भी शो हो रहा है फोर्टी फोर्टी सेवन परसेंट चार्ज। और हमारा देखिए सिम भी शो हो रहा है, सारे चीज़ सारे चीज़ उस मोबाइल में शो हो रहा है, लोकेशन भी शो हो रहा है। तो फ्रेंड्स क्या करना है हमें, तो फ्रेंड्स देखिए सबसे नीचे इरेज डिवाइस। तो फ्रेंड्स देखिए इरेज डिवाइस पर क्लिक करने के बाद आपको पूछेगा आपका क्या आपको डाटा इरेज करना है, तो आपको इरेज डिवाइस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे आपको पासवर्ड मांगेगा, ईमेल आईडी और पासवर्ड आपको फिर से डालना होगा। और देखिए जैसे ही पासवर्ड और ईमेल आईडी और पासवर्ड डालोगे तो आपको इस तरह एक मैसेज शो हो जाएगा, इरेज और कैंसिल। तो फ्रेंड्स आपको इरेज पर क्लिक करना है। जैसे ही इरेज कर दोगे तो आपका फ़ोन का जो डाटा है इरेज हो जाएगा ऑटोमेटिकली। आपको कुछ नहीं करना है, बस इतना इतना ही करना है। ऑटोमेटिकली आपका फ़ोन थोड़ी देर में ऑन हो जाएगा, ऑफ होके। तो देखिए अभी वीवो जो है हमारा B two zero two seven Y twenty I का फ़ोन है। तो अभी ये डाटा इरेज होना शुरू हो गया है। तो फ्रेंड्स इस तरह आप किसी भी मोबाइल का डाटा इरेज कर सकते हो। Pattern pin lock email ID से आप इरेज कर सकते हो। आपको मालूम, आप भूल गया हो तो pattern pin, तो आपको इस तरह से आपको इरेज इस तरह आप इरेज कर सकते हो। तो फ्रेंड्स बहुत सारे भाई ने मुझे कॉल करके पूछा कि भाई आप बिना कंप्यूटर कंप्यूटर के बिना, लैपटॉप के बिना आप आप कोई सोल्यूशन बता दो ये अनलॉक करने का। तो फ्रेंड्स इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया आप लोगों के लिए। आप लोग मेरे को सोने नहीं दे रहा है, आप लोग मेरा पुराना वाला वीडियो देख के बोल रहा है बोल रहा है भाई तुमने वीडियो डाल दिया, जैसे बोल रहा था ऐसे ही मैं कर रहा हूँ, तो हमारा फ़ोन अनलॉक नहीं हो रहा है। तो फ्रेंड्स बहुत लोगों ने बहुत लोगों ने कॉल कर रहा है, मुझे सोने नहीं दे रहा है, सुबह से लेकर शाम तक कॉल कर रहा है। तो फ्रेंड्स आप लोगों को ईमेल आईडी पता है तो आप लोग इस तरह कर सकते हो, और नहीं है तो आपका पास कंप्यूटर या लैपटॉप होना होगा तो मैं ऑनलाइन करके दे सकता हूँ आपको। बहुत महंगा पड़ेगा आपको, प्राइस बहुत महंगा देना पड़ेगा मेरे को। तो जिसका पास लैपटॉप कंप्यूटर है उन लोग ही कॉल कीजिए, जिसका पास लैपटॉप डेस्कटॉप नहीं है तो कॉल मत कीजिए। तो फ्रेंड्स देखिए फाइनली हमारा फ़ोन जो है अनलॉक हो चुका है। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हो किसी और किसी और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।